जैसे कि आपने income tax website से PAN card बना लिया है, अब उस PAN card को अपने घर पे मंगाना है तो उसमें थोड़ा टाइम लगता है। जैसे कि आपने PAN card जैसे बनाया, उसके बाद पहले क्या होता था कि एक दिन में PAN card डाउनलोड हो जाता था, पाँच मिनट में PAN card मिल जाता था। अब क्या उसमें हफ्ता भी लग जाता है, पंद्रह दिन भी लग जाता है आपके मोबाइल पे मैसेज आने पे। उसके बाद जब आपको PAN card नंबर मिल जाता है, उसके लिए दोबारा अप्लाई करना होता है, जब जाके आपको PAN card आपके घर पे पहुंचा दिया जाता है, जहां पे आपको पचास रुपये फीस देना होता है। उसमें एक बात और रहता है जो आप लोग को शायद नहीं मालूम होगा। उसमें क्या रहता है कि जैसे कि आपने वो पचास रुपये में PAN card apply कर दिया, आपके घर में पहुंच जाता है, तो उसमें अक्सर क्या होता है कि फादर नेम नहीं होता है। उसके लिए क्या है, NSDL का जो वेबसाइट है उस पर जाके आपको करेक्शन करना होगा, जहाँ पे एक सौ सात रुपये आपको PAN card के पेमेंट करना होगा, तब जाके आपका PAN card आपके घर पे पहुंचेगा। तो उसमें फादर नेम, signature सारा सुविधा आपको मिल जाएगी। और जो आप income tax website से PAN card बनाते हैं, फिर उसको NSDL पे जाके रिप्रिंट प्रिंट करके मंगवाते हैं, तो उसमें क्या रहता है, सिर्फ पचास रुपये में बंद तो जाता है, मगर PAN card आता है तो फादर नेम नहीं रहता है और वहाँ पे signature नहीं रहता है, ये चीज़ आपको नहीं मिलती है। तो मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ रिप्रिंट जो PAN card है पचास रुपये में आता है, उसके बारे में आज आपको दिखाने वाला हूँ। उस वेबसाइट का Link अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप PAN card पचास रुपये में मंगा सकते हैं। और जैसे कि अगर आपको दूसरा वीडियो देखना है जहां पे फादर नेम करेक्शन करना हो, signature अपलोड करना, उसके लिए मैंने अलग वीडियो बना रखा है, उसका भी Link दे दूंगा, नहीं तो हमारे चैनल पर आप जाके उस वीडियो को देख के मंगा सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
तो हम income tax के वेबसाइट में आ चुके हैं। वेरीफाई your PAN card पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको बैक नहीं करना है, अगर नेट स्लो चल रहा है तो आपको थोड़ा देर वेट करना होगा। तो देखिए इसके बाद आपको यहाँ पे PAN card number, full name, जन्म तिथि, मोबाइल नंबर, ये सारा चीज़ आपको यहाँ पे भर लेना है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का एक ऑप्शन है, आपको उसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके मोबाइल पे एक मैसेज पहुंच चुका होगा, उस मैसेज को आपको यहाँ पे लिख देना है जो आपके मोबाइल से Link होगा। उसके बाद यहाँ ओके करेंगे तो वेरीफाई आपका PAN card हो चुका है जो income tax website से आपने बनाया था। अब यहाँ पे होम पेज पे आएंगे, अब सीधा चलेंगे गूगल में request your reprint PAN card NSDL, इस वेबसाइट इस वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का वैसे भी Link मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां पे आप इस पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे डायरेक्ट आ जाएंगे। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे सबसे पहले हमें यहाँ पे PAN card नंबर लिखना है। उसके बाद अपना आधार नंबर, जन्मतिथि, मेल फीमेल, डीएसटी में आपको कुछ नहीं लिखना है।
जैसे यहाँ पे आपको डी एस टी लिखा है तो वहाँ पर आपको डी एस टी में कुछ नहीं लिखना है, सीधा आपको Aadhaar number, PAN card number, male female, जन्म तिथि, इतना चीज़ आपको एकदम अच्छी तरह से भर लेना है। उसके बाद हम नीचे आएंगे, यहाँ आइकन के बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे कैप्चर भरने का ऑप्शन दिया है, तो आपको यहाँ पे कैप्चर भर लेना है। उसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट का बटन दिख रहा है। जब आप यहाँ पे कैप्चर भर लेंगे तो आपको यहाँ सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो चलिए यहाँ पे सबमिट पे क्लिक कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपका PAN card नंबर, आपका मोबाइल नंबर, आपका एड्रेस, आपका पिन कोड, सारा कुछ यहाँ पे आ चुका है। तो आपको जैसे जीमेल ऐड करना, मोबाइल नंबर, तो आपको यहाँ पे टिक लगा देना है और एग्री पे भी टिक लगा देना है। उसके बाद गेट ओ टी पी पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आपके आधार में, जो आपके आधार से मोबाइल नंबर लिंक होगा, उस नंबर पे एक मैसेज गया होगा जो छह अंक का कोड होगा। उस कोड को आपको यहाँ पे लिख के वॉलेट के बटन पे क्लिक करना है। चलिए यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे पेमेंट करने का ऑप्शन आ चुका है, जहाँ पे आपसे सिर्फ पचास रुपये मांगा जा रहा है, तब जाके आपके PAN card आपके घर पे चार दिन में पहुँच जाएगा। उसके बाद यहाँ पे एग्री पे टिक करेंगे। उसके बाद प्रोसेस पेमेंट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पे पाए कन्फर्म, तो इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों बैक बिल्कुल ना जाएं। उसके बाद यहाँ पे जैसे मैं पेटीएम से बैल मतलब पेमेंट करना हो, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, जो भी हो ऑप्शन चुन सकते हैं। तो मैं यहाँ पे पेटीएम लॉगिन कर लेता हूँ। क्या पेटीएम थोड़ा फास्ट चलता है। तो यहाँ पर अपना मोबाइल नंबर लिखेंगे, जो भी आपका मोबाइल नंबर है यहाँ पे लिख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आपके मोबाइल पे एक एसएमएस आ जाएगा। तो देखिए आपके मोबाइल पे कोड आ चुका है। उसके बाद आपको इसको वेरीफाई कर देना है, आप डायरेक्टली अपने पेटीएम में पहुंच जाएंगे। तो देखिए हमारा क्रेडिट कार्ड पहले से यहाँ पे सेव है, तो हमें क्या करना है, सिर्फ सी बी नंबर डालना है। अगर नया क्रेडिट कार्ड से आप करना चाहते हैं तो यहाँ पे डेबिट का क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दिया है, वहाँ पे क्लिक करके क्रेडिट कार्ड नंबर भर के आप ऑनलाइन पेमेंट कर सकते हैं, या तो यू पी आई भी आप यूज कर सकते हैं, नेट बैंकिंग जो भी आप यहाँ पे यूज करते हैं। उसके बाद कंफर्म पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल पे एक एस एम एस जाएगा, उस कोड को आपको यहाँ पे भरना है। उसके बाद नीचे सबमिट का बटन दिया गया है, उस सबमिट पे क्लिक करना है। याद रखें जो आपके बैंक में नंबर लिंक होगा क्रेडिट कार्ड से, उसी पे मैसेज आएगा। तो देखिए यहाँ पे हो गया है। अब सबमिट के बटन पे हम इस पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा सक्सेसफुल पेमेंट हो चुका है। तो देखिए यहाँ पे हमारा जो PAN card है वो भी डाउनलोड करके हमें मिल जाएगा।
तो यहाँ पे भी बैक नहीं होना है दोस्तों, नहीं बैक हो जाएंगे तो आपका पैसा डूब जाएगा क्योंकि पैसा कट चुका है। तो आपको यहाँ पे थोड़ा वेट कर लेना है, दो मिनट एक मिनट जितना भी लगे। तो यहाँ पे देखिए सक्सेसफुल आपका पेमेंट हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन दिया है, तो आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे प्रिंट पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो आपका पैसा कट गया उसका एक रिसीविंग दिया जाएगा, जहाँ पे आपका PAN card नंबर सारा सारा चीज़ यहाँ पे रहेगा। तो उसका पीडीएफ डाउनलोड कर ले। अगर पीडीएफ जब आप ओपन करेंगे तो आपसे पासवर्ड मांगा जाएगा, तो अपना जन्मतिथि वहाँ पे डाल देना है। तो देखिए आपका PAN card डाउनलोड हो चुका है, इसको आपको रख लेना प्रिंट करके। आपका PAN card चार दिन के अंदर आपके घर पे पहुँच जाएगा। तो दोस्तों याद रहे, इसमें फादर नेम signature नेम नहीं रहेगा, आपका PAN card आपके घर पे पहुंच जाएगा। उसके लिए अलग से मैंने वीडियो बना रखा, आप हमारे चैनल पे जाके उस वीडियो को देख के अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। नमस्कार।